हमारे लिए रिस्तों को समझ पाना हमेशा मुश्किल भरा काम रहा है और तब जब हमारे साथ कोई नया इंसान जुड़ता है तो हम सोचते हैं कि बहुत जल्दी से उसे समझ ले क्योंकि हमारा इतना ज़्यादा उनसे लगाव होता है कि हम बहुत जल्दी सब कुछ उनके बारे में जानना चाहते हैं समझना चाहते हैं पूरी तरह से हमें बहुत ज़्यादा जल्दबाजी होती है उन्हें जानने की समझने की लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है उसकी वज़े है कि जब कोई नया इंसान हमसे जुरता है तो हम कैसे उसे इतनी जल्दी जान पाएंगे क्योंकि जब हमारे साथ कोई इंसान नया आता है हमसे जुरता है तो अपने पीछे उसका अतीत होता है उसकी बहुत सारी ऐसी तकलीफें होती है जो वो हमारे पास लेकर आता है उन्हें छोड़ कर नहीं आता कहीं ना कहीं वो उसके मन में समाई होती है उसकी तकलीफें उसका दुख, दर्द, उसके आंसू वो कितनी तकलीफों से गुजरा है उसकी खुसियां अगर थोड़ा है तो वो भी पर जादा तर चीजें ये हमारे साथ आती है अगर कोई जुड़ा है तो सौभाविके कुछ छोड़ करके हमारे पास आ रहा है वहाँ पर कुछ अच्छा नहीं था इसलिए वो हमारे पास आ रहा है पर इसका मतलब ये नहीं कि उसके साथ जो बीता उसे वो छोड़ करके आ रहा है वो सब कुछ ले करके आता है उसकी किस से क्या अनवन्थी क्या क्या उसने पीछे सहा है वो सारी चीजे होती है इसी वज़े से हम जल्दी किसी को नहीं समझ सकते है हमारे लिए हमको समय देना पड़ता है किसी को समझने के लिए उसका ब्यवहार क्यों है ऐसा वो इतनी जल्दी हम से क्यों नहीं घुल मिल पा रहा है उसके पीछे क्या रीजन है तो हमको उसमें हम पूझ भी नहीं सकते क्योंकि हमारे साथ नया इनसान जुड़ रहा है लेकिन जब हम उसको वक्त देते हैं उसके सा एक दोस्ती भरा रिस्ता निभाते हैं, तो धीरे धीरे सारी चीजें खुलने लगती हैं, और सब कुछ सही हो जाता है, लेकिन अगर हम जल्दवाजी करते हैं रिस्तों में, कि सामने वाला आया है, तो फटा-फट से हमारा सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से हो जाए, तो ऐसा नहीं हो पाता, बहुत जल्दी कोई इनसान हमारे साथ इरजस नहीं हो सकता है, इस बात को हमेशा हमें समझना चाहिए, तो अगर आप किसी नए इनसान से हमेशा के लिए मजबूत रिस्ता चाहते हैं, परफिक्ट रिस्ता चाहते हैं, तो उस इनसान के साथ दोस्ती सबसे पहले आप एक दोस्त बनिए अच्छे दोस्त जितनी अच्छी गहरी दोस्ती होती है उतना अच्छा रिस्ता आपका आंगे बढ़ता है तो दोस्ती हर रिस्ते की मजबूत नेव है जिस भी रिस्ते में दोस्ती है वही रिस्ता आपका बहुत अच्छा होता है लेकिन जो नया रिस्ता आप बनाते हों, उसमें दोस्ती पहले पकी करिए, पहले आप अच्छे दोस्त बनिए, इसके बाद उस रिस्ते को आंगे बढ़ाईए, और आप देखेंगे कि जीवन भर, जीवन भर के लिए एक अटूट रिस्ता बन जाएगा, कभी ना तूटने वाला र बढ़ेगा, और आँगे चल करके आप जैसा चाहते हैं, वैसा आपका रिस्ता बनेगा, इसकी गारंटी है, इसलिए हर नए रिस्ते को समय जल्म दीजिए, और दोस्ती पकी करिए, इसके बाद आप उस रिस्ते में आँगे बढ़िए, आज का वीडियो अच्छा लगा हो झाप।